दुलन ने खुला पुरी चपल और दूले ने बन्यान और शॉर्ट्स में की शादी बॉलिवुड जगत से क्या आएगा नई शादी का ट्रेंड? बॉलिवुड के हर शादी खास होती है फैंस इन में शरीक हो ना हूँ लेकिन तस्वीरों और वीडियोस के जरिए रीना दत्ता की बेटी इरा खान ने लॉंग टाइम बॉल्फरेंड नुपुर शिखारे से शादी कर ली है जिसका आयोजन बीते दिन ताज ग्रैन होटल में किया गया अब बॉलिवुड की शादियों पर तो हर किसी की हैरान कर दिया है जिहां आमिर खान की बेटी इरा खान की शादी बेहत साधार अंतरीके से हुई जिसके अब काफी चर्चा हो रही है शादी की कई तस्वीरें और वीडियोस सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं जिसमें दुला दुलहन को अलग अंदाज में देखा जा सकता है दोनोंने हेवी लहंगा और नॉर्मली शादी करने वाले जोडों का लुक छोड़कर बेहत सिंपल लुक चुना है बता दें कि अपनी शादी में दुलहन बनी इरा हेवी लहंगा छोड़कर हेरम पेंट और दुपटे में दिखी हाथ में इरा ने ना तो चूड़ी पहनी थी और ना ही चूड़ा उन्होंने हाथ में स्पोर्ट्स वाच पहना था इसके साथ उन्होंने पैरों में कोलहापुरी चपल पहनी थी जबकि शादी में दुलहा यानि नुपुर शिखारे जिम के कपड़ों में नजर आए सोचल मीडिया पर वारल क्लिप में नुपुर और ईरा शादी के कागजातों पर साइन करते वे नजर आ रही है वहीं एक तरफ शादी के कपड़े बेहत सिंपल नजर आए तो दूसरी तरफ शादी में बाराद भी बड़े अनोखे ढंक से आई दरसल फेमस सेलेब फोटोग्राफर वरिंदर चावला ने अपने ओफिशल इंस्ट्राग्राम हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया इस वीडियो में नुपुल शिखारे अपने करीबियों के साथ 8 किलोमीटर तक दोड लगा कर वेवाहिक स्थल पर पहुँचते नजर आए जिसके बाद आमिर खान ने उनका स्वागत किया साथ ही नुपुल जॉगिंग के कपड़ों में ही ढोल बजाते और कागजों पर दस्तकत करते दिखे इस शादी के वीडियो और फोटोस सोचल मीडिया पर आते ही फारल होना शुरू हो गए जहां एक तरफ लोग इस शादी को पसंद करते दिखे तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगों का कहना है कि ये सब लाइम लाइट में आने का तरीका है इस अनुगी शादी को लेकर आप क्या सोचते हैं अपने विचार कमेंट बॉक्स में बताए